क्या आप लोग को पता है एक बार पाकिस्तान की सरकार ने एक बंदर ग्रफतार कर लिया था और बंदर ग्रफतार करने की वज़ये को सुनकर आपको भी हसी आ जाएगी और क्या आप लोगोंने ऐसे टॉलेट्स देगे हैं जिनके फट्स पर टीवी स्क्रीन लगी हुई होती है और जो टैगर्स होते हैं उनके बाल ही यलो और ब्लेक नहीं होते बलकि उनकी स्कीन होती है वैबी बालो जैसी ही होती है और क्या आप लोगों को मालम है कि जो उनमर 29 जापन के तविल्म के वी हैं जापन Jak गी इस लिए गया कि जाता है तो उसी इंसान की एक भी साइर की फिल्म लेट नहां लेट ना हो और वैपने फिल्म का मज़ा उठा सके और इस वीडियो को लाइक और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि इस चैनल पर आपको Noisful and Motivates वीडियो मिलती रहेंगी Fact No.28 कि आप लोग को मालू है कि पूर दुनिया में सबस्याद CCTV केमरे किस जगह पर लगाए हुए हैं Fact No.27 आप लोग ने अपने स्कूल में पैंसिल से काम सो ज़रूर किया होगा तो क्या आप लोग ने कभी ये सुचा है कि एक पैंसिल से सीधी लाइन कीच जाए और वेलाइन तब तक खिच जाए तब तक पैंसिल का अंतना हो तो उस लाइन की लंबाई क्या होगी तो आप एक पैंसिल के अंदर इतना गरिफाट होता है कि आप एक बार में 45,000 सब्द लिख सकते हो इस पूरी दुनिया में जितनी बड़्ट है उन बड़्ट के उपर जब बारिष आती है तो वे बड़्ट अपने गोसले में जाते हैं या पर छुपने की जगह दिखते हैं और उत्तर कोरिया में नीली जीन्स पहनना इसलिए मना है क्योंकि यह अमेरिका का फैसन है इसलिए उत्तर कोरिया के लोग इसे नहीं पहनेंगे। लगड़ेज़द नमर 24, South Korea की दो लड़कियां होती हैं वे दिन में अपने चेहरे पर 30-35 थपड़ मारती हैं और उनका अपने चेहरे पर थपड़ मारने का मेहन कराण यह होता है क्यूंकि आपके चेहरे का बलड़ सेल गरों सही रहता है और बलड़ सेल गरों सही रहने के कर आपका चहरा और भी ज़्यादा ग्लो करता है अब तक कि दुनिया की सबसे महेंगी लगडी जिसका नाम थी अफ्रीकिल ब्लैक वूड है यह लगडी इतनी जदा महेंगी है किसके वन केजी के प्रैस सेवन लेक रुपीज है और यह लगडी इतनी जदा महेंगी इसलिए है क पानी में चलाई जाती है तो देखने में कुछ ऐसे लगता है कि यह बूट पानी को खोल रही है इंटरनेशन स्पेस्टेसर पानी को पीते हैं उस एक लिटर को बनाने के लिए 70 लिटर साफ पानी का इस्तमाल किया जाता है और यह में प्राइस को मिलता है वर्ना यह मापी आपको किसी भी देश के देखने को नहीं मिलती प्रक नमर्ट 80 पुरे दुनिया है सबसे हल्की लगडी जो की बादसर बड़ी की लगडी होती है इस लगडी को एक 5 सेल का बच्चा भी उड़ा सकता है और यह लगडी इतनी दाद हल्की होती है कि आप इस बात कंदा इसी से ला सकते हैं कि इस वीडियो में आपको जो सक्स दिख रहा है उस सक्स के कंदे पर एक बहुती बड़ी लगडी रखे हुई है और उस लगड़ी का वजण का बैरा ले जाओंगे यह बादसर ब्रक यह इसलिए इस लगड़ी का वजण मात फेप्टिंग केजी है और यह लगडी हल्की होने के सबस्त काफी जाद मच्भू भी तैय कर लेता है नुबर 16 शाद आपको इस फैक्ट को जानने के बाद हरानी होगी कि हमारे प्रत्थी ग्रेपर इतनी जाद मखडियां है कि आप अगर एक एकड़ के एरिया में मखडियां ढूने निकलेंगे तो आपको 10 लाग मखडियां आराम से मिल जाएंगी और इतनी 14 वैस तो बाद में ट्रैफिक जाम लगना आम बात है लेकिन चाइना में एक बार ऐसा ट्रैफिक जाम लगा था जिसके लंबाज शॉकलो मिटर सीव ज्यादा थी और चाइना की सरकार को इस ट्रैफिक जाम को अठाने में पूरे बार दिन का समय लग गया था आप हॉलिव दौर विल्डी के दो पैलेट्स होते है लेकिन कि आपको यह बात मालुम है टो गोग लग अगर या पर या यूटव पर आपनी टाइगर मालू मालूśl होगी कि टाइगर यलू कि लाएने होती है तो ये बात में आपको बतायता हूँ कि टाइगर के बाली, यलो, ब्लेक अलर के नहीं होते बेलकि इसकी स्थीन भी कुछ इसी तरीके से होती है जो कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो फैक नमबर टैन, पूर्द दुनिया के सबसे शाकाहरी लोग हमारे देश में मौजूद है भात की 15% आबादी शाकाहरपन नेरबर है इसी लिश्ट में दूसरे नमबर पर इसराइल है इसराइल के 13% लोग शाकाहरी है फैक नमबर नैन, कि आप लोग को मालू है फैक नमबर शेक्स, जो गोल्ड फिश होती है जिनका रंग सुनहरा होता है अगर उन गोल्ड फिश को आप समुद्र से लाकर किसी अंधेरी जगह पर रख देते हो तो उनका रंग हट कर गोल्डन से वौैट हो जाता है जानि की उनकी जो स्किन होती है कि उनकी स्किन को और लाइट ना मिले तो उनका रंग हट जाएगा और वौैट हो जाएगा लेकिन आपको डरने की ज़रूद भुलकिल भी नहीं है क्योंकि अगर वे दुबार रोशनी में आएंगी तो उनका रंग दुबारा से सुनेहरा हो जाएगा 5. जापान में जब भी बारिश होती है तब ही जापान में बारिश के पानी को स्टोर करके रख लिया जाता है बाद में उसी पानी से सड़कों को साफ किया जाता है 5. क्या आप लोग को मालूम है एक बार पाकिस्तान की सरकार ने एक बंदरो कैदी बना लिया था और बंदरो कैदी बनाने कारण यह था कि वे बंदर एक हिंदुस्तानी था और वे सरद को पार करकर पाकिस्तान पहुँच गया था इसलिए पाकिस्तान की सरकार ने उसे कैदी बना लिया था आप लोग को मालू है कि जो North Korea है वहाँ पर आप कार नहीं करी सकते क्योंकि वहाँ पर कार वही लोग करी सकते हैं जो Government Officers होते हैं वरना वहां की आम जनता पब्लिक ट्रांसपोर्ट और साइगल्स का इस्तमाल करती है और इसे करने का अफाइदा यह भी है कि वहां पर पॉल्यूशन ना की बराबर है फैक नूमर टू पूरो दिन्या का सबसे पहला बाइक का मॉडल सर्म 1901 में लोच किया गया था और इस बाइक का नाम सुनकर आप चौक जाएंगे क्योंकि इस बाइक की मॉडल का प्रचार अब तक होता आ रहा है और उस बाइक का नाम है रोल इंफिल्ड जिसे हम बुलेट के नाम से भी जानते हैं जिसका क्रिद हास्तक चलता आ रहा है और क्या आप लोगनों कभी यह सोचा है कि रोल इंट फिल्ड को बुलेट क्यों कहा जाता है क्योंकि जब पहली बार बुलेट सन 1901 में लॉंच की गई थी तब बुलेट की टेग लाइन थी तोप जैसे दिखने वाली गोली जैसे चलने वाली और इसी काल रोल इंट फिल्ड का नाम बुलेट रख दिया गया था आप लोगों ने अपनी जिंदगी में एक बार मेडिकल शॉप से दवाईयों ज़रु खरी दियोंगी तो शायद आप लोगों ने ध्यान दिया हो कि जो दवाईया हम करीते हैं उन दवाईयों पर रेड कलर की लाइन बनी होती है तो कि आप लोगों को मालूम है कि इस रेड कलर की लाइन का मतलब क्या होता है और यह रेड कलर की लाइन 90% दवाईयों पर होती है और यह रेड कलर की लाइन जिन दवाईयों पर होती है बेदवाईयां बिनन किसी डॉक्टर की मरीजी को नहीं दिजा सकती हैं अगर कोई भी medical shop इन दवाईयोंको बिनन किसी डॉक्टर की मरजी के बेशता है तो उस medical shop पर कारणुनी कारवाय की जा सकती है अब हमारी वीडियो यहाँ पर खतम होती है अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और आपको कौनसा प्यक्ट पसंद आया कमेंट वाक्स जरू बता दें और वीडियो को शेयर करना बुलकुल भी ना भूलें और चैनल को जबर सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि इस चैनल पर आपको नौलिशफु वीडियो मिलती रहेंगी